इस क्वेश्चन में हमें इंडियन सिस्टम के हिसाब से इस नंबर में कॉमास लगाने हैं। अब इंडियन सिस्टम में थ्री जीरोस थाउजेंड होते हैं, फाइव जीरोस लाख होते हैं और सेवन जीरोस करोड़ होते हैं। अब कॉमर्स लगाने के लिए मैं राइट साइड से शुरू होता हूं और थ्री, फाइव और सेवन डिजिट्स के बाद एक कॉमा लगा देता हूं। अब क्योंकि मैं राइट साइड से शुरू हो रहा हूं तो मैं यहां पे नंबरिंग कर लेता हूं डिजिट्स की, कुछ ऐसे। ये मेरी first digit, second digit, third digit and so on. अब थ्री के बाद कॉमा लगाना है तो यहाँ पे एक कॉमा आएगा, फाइव के बाद लगाना है तो फाइव के बाद फाइव और सिक्स के बीच में यहाँ पे आएगा, और सेवन के बाद लगाना है तो यहाँ पे सेवन के बाद एक और कॉमा आएगा। तो ये नंबर मेरा कुछ ऐसा आ जाएगा, eight comma seventy five comma ninety five comma seven six two. अब हमें एक और चीज़ निकालनी है यहाँ पे, मुझे यहाँ पे इसका नाम भी लिखना है। अब इस क्वेश्चन में यहाँ पे इस नंबर में ये वाला जो नंबर होगा ये करोड़ होगा, क्योंकि बाद में सेवन डिजिट्स हैं, तो ये होगा एट करोड़। इसको भूल जाते हैं। अब ये जो होगा ये होगा मेरा लाख, तो ये होगा सेवेंटी फाइव लाख, तो सेवेंटी फाइव लाख आएगा, इसको भूल जाते हैं। ये मेरा थाउजेंड्स में होगा तो ये होगा नाइन्टी फाइव थाउजेंड, कुछ ऐसे, और ये होगा मेरा सेवन हंड्रेड सिक्सटी टू। तो मेरा जो पूरा नंबर है ये, ये होगा eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven sixty two.